हलो फ्रेंज और विलकम बैक टू मोटर इडिफाइंड मैं हूँ आपका होस्ट और दोस्त अरिंदम घोष और एक बार फिर मैं आप लोगों के लिए एक जबर्दस थ्राइट कंपारिजन के साथ हाजिरू जी आँ दोस्तों आज हम लोग कंपार करने वाले हैं 2023 बजाज पल आप लोग को लिए से ही होगा वीडियो के लिए तक आप लोग को यह भी पता चल जाएगा और दोस्तों आगे बढ़ने से पहले वेरी स्पेशल थैंक्स टू सन आटो एंड स्टार बजाज कानला फर प्रोवाइडिंग मीरी इस बाइक साथ कि मैं आप लोगों को तके देखने को को मिलती है यहां पर अभी आप लोगों को आप लोगों को यह जिकल करते आप लियूठ लेंप आप लोगो को यह जो अजलतीव दिखते ही बाकी मैं यह कहा दूं बहुत जलता अप लोगों को एनस.- पर लाइडी वह देकने को इंसमें भी थोड़ा सा समय लग सकता है अगर आप लोग अपर टार देख रहे हैं तो दोनों के पास ही 100 सेश्टर येंट 35 की टायर है विट 17 इंचेज ऑफ अलवील पाकि मैं कहते हैं दोनों के पास ही आप सेफ्टी में डॉल चैनल एबस मिलती है और अगर आप अगर आप लोोग यहां पर यहां पर चैनल में यह उयर्ड in 60 बढ़ाज में यहां पर यहां पर 3 एंडे नमिंग एक्ट देखने को मिल रही है और शींज है और अगर आप गेखन में आप लोगों को बता दू 155 CC SOHC 4 valve liquid cool fuel injected engine आप लोगों को यहां पर देखने को मिलती है 18.4 PS of max power 14.1 Nm of max torque दो यहां पर technology और VVA और assistance zipper clutch VVA की वज़े से 7400 RPM के उपर जब यह गाड़ी जाती है और जैसे आप यहां पर NS200 में आते हैं तो यहां पर आप लोगों को 199.5 CC 4 valve liquid cool triple spark DTSI engine आप लोगों को NS में आप देखने में मिल जाते है लेकिन power figures यहां पर आप लोगों को काफी ज्यादा मतलब करीबन 6 PS तकी power यहां पर ज्यादा है 24.5 PS और 18.74 Nm की max torque आप लोगों को यहां 13 inches of alloy wheel हाँ खासियत के है कि यह radial tire है यहां पर आप लोगों को 227 की यह disc देखने को मिल रही है साथी ABS की ring आपको यहां पर देखने को मिल रही है और यहां पर आप लोगों को यह यह लोग क्लार की जो मोनशा स्पेंशन है वो देखने में मिल रही है लेकिन अगर आप लोग मिल जाती है तो रेर सिक्षन में भी थोड़ी वह डिफ्रेंस है जो मैंने आप लोगों को अभी बता दिया है और आगे चलते हुए मैं आप लोगों को इन दोनों की जो इग्जॉस साउंड है वो सुना देता हूँ है बागी दोनों की इग्जॉस सांड में आप लोगो क्या दिफरेंस लेगी बिल्कुल अप नीचे कमेंट में लेकर बता सकते हैं और अगर यहां पर यहां पर नॉमल नॉमन के पार रहे हैं यहां पर आप लह को स्विच्ट आ travelled लोह नागू कैल दीपके अगरौल मेर का guided थे upMPर blossoming तो अगर आप यहां आप यहां अपर कांसोल दीकते हैं वाहल कד विझे फोन में डाउनलोड इंस्शाल करका खिया तो यह immediate चीज़ आप यहां पर देख सकता है स्पीडो ओडो टाको फ्यूल गेल सेंसर वगर आपको यहां पर भी देखने को मिल जाती है लेकिन यहां पर आप लोगों को मतलब एनस में आप लोगों को यह ब्रूद करनेटिविटी वगर देखने में नहीं मिलती है सारी चीज़े आपको सबकुछ फ्यूल गेल सेंसर वगर आपको सबकुछ दोनों ही बाइकों में बिल्कुल देखने में मिल जाती है तो यह दोनों ही बाइकों को मैंने बता दिया कि क्या similarities है क्या differences है और चलिए अब राइट पर चलता है यहां पर आपको इन दोनों में चलाते वक्त क्य आपको काफी तगडी रिस्पॉंस यह बिल्कुल निकाल कर देती है एक चीज यहां पर जो देखने लाइक है आपको बैटते से ही जो महसूस होगी वो यह है कि हैंडल से आप जो बैठ रहे हैं सीट की डिसेंस आपको बहुत जादा यहां पर देखने नहीं मिलती है और इ इस में यह भी एक बात आप समझ सकते हैं कि इस बाइक की जो मतलब जो वीलबेस है बहुत जादा बड़ी नहीं है तो शायद यह भी एक कारण है कि यह आपको यह मतलब फील करा रही है बागी सीट के अगर बात करी जाए 810 सेट है लेकिन आप बैठ रहे हैं तो आपको ब दूबला पत्र अगर बैठ रहा है तो मैंने कहाँ से क्यों प्रॉब्लम नहीं हो लेकिन अगर दोनों ही हिल दिया तो प्रॉब्लम हो सकती है मैं पीछे पिलेन के लिए मैं बात कर रहा हूं ठीक है और अगर आप देख रहे हैं तो सबसे पहले मैं आप लोग को यहां पर मोड भी सकता है यह बहुत बढ़िया बात है एक चीज़ में आप लोगों को और यहां पर बताना चाहरा हूं वो है specific about the engine यहां पर clutch कि अगर बात करी जाए तो because of the assistance and seeper clutch यहां पर अब देख रहता है काफी हलकी आप लोगों को यह क्लच ज्राक्षन है वो यहां पर फिल होती है और अगर आप यहां पर gear की बात कर रहे हैं तो आप लोगों को काफी precisely shift toxic sound भी होती है shift करते वक्त चाहे वो upshift हो चाहे वो downshift हो और काफी जार smoothness के साथ shift होती है और मैं version 3 का owner हूँ अभी तो मुझे पता है कि यहां पर false neutral है gear आप कहसकता है कि false neutral या फिक पर फिल नहीं होने वाली है तो यह बहुत बढ़िया बात है और एक चीज यहां पर जो मैं कहना चाहूंगा राइडर पोजिशन थोड़ा सा आप लोगों के आप सामने के तरफ ज दिखने में मिल जाती है और चलिए अब इंजिन के बार में बात हो रही थी तो इसका जो acceleration टेस्ट है वो भी मैं आप लोगों करके बता दू तीन होन के साथ यह आप लोगों ने 60 तक देख लिया है और यह इसने 100 भी अचीव कर लिया है बाकी फ्रेंड्स मैं कहना चाहूंगा यहां पर स्टेबिलिटी का इवन अडे स्पीड अफंडे कोई प्रॉलम नहीं है हाँ 120 पचीज जब आप जा रहे हैं तो शायद आपको फिल हो लेकिन एक सो दस बीस तक तक तो आपको यहां पर कोई स्टेबिलिटी में इशू फिल नहीं होगी वाइब्रेशन 90 के बाद हल्की से आप लोग को समझ में आरी है अगर आपने जूते ग्लाउस पहने वे वह भी आपको बहुत जादा बौदर नहीं करेगी और अगर मैं आप लोग को यहां पर ब्रेकिंग टेस्टे वह भी कर लेता है सबसे क्यूंकि यहां पर जो फ्रंट ब्रेक है अब देस्ट करेंगे और ब्रेक अप्लाइड ओमाइग गॉड्ड टूएट टूएटी टूएम के यहां पर यह जो ब्रेकडिस आपको मिल रही है काफी तगड़ी ब्रेक बाइट औ एंड ब्रेक अप्लाइड यह आपने देखा है फ्रेंट मैं इसको एक्स्ट्रीम प्रेस किया लेकिन फिसली नहीं है अब देखिए प्रोग्रेसिव फीडबाक है बहुत तुरंत आपको नहीं रियरोक रही है बाकि हरे एक पाइक में आपको यह देखने को मिलता लेकिन ब और ब्रेक अप्लाइड यह बहुत सही है एक बार गाड़ी को दोबारा मोल लेता है दन बात करते हैं यह मुझे बहुत सही लग रही है मतलब पहले हलका साब रियर्ब्रेक को अपलाई कीजिए आपको ना बहुत तगड़ी हाँ पर बिल्कुल रिस्पोंस देखने को मिले अब अगर मैं आप लोगों को हैंडलिंग और सस्पेंशन के बारे में बताओं तो सबसे पहला में सस्पेंशन आपको कहना चाहूंगा यह देखिए यह जब आप कर रहे हैं ना 141 kg की वेट है और उसके साथ क्योंकि यहां पर यहां पर सामने में यूएजडी फोक लगी ह होगी है ना तो आपको वह स्टिफनेस भी महसूस हो रही है जब आप मतलब बाइक को ऐसे हेल दोल कर रहे है ठीक है वह स्टिफनेस है वह आपको इसको यहां पर देखिए यह गढ़ा थोड़ा बहुत भी अगर गढ़ा है रास्ते पर तो वह फीड़बाक आपको इंचिं भी है कि मतलब रोड़ पे क्या है अक्चुल आपको चलाते हैं समझ में आती है लेकिन यह आपको तब हिल्प नहीं करेगी जब आप बहुत जादा गढ़े पर हैं बाकि यह आगर 10-15-20 के स्पीट पर थोड़े बहुत अगर गढ़े पर से जा भी रहें तो आपको बहुत और जएधा मजा आ रहा चलाते वर्क और मैं कह सकता हूं कि यह जो रियर व्यूमिरए इसमें अगर यह थोड़ी से और बढ़ी होती शायद और ज्यादा मजा आता वाग्या ठीक ठाक है ठीक ए अब तरहीं यहां पर अच्छी होने के हाप गुंजाइश रहती है और आप देख रहे हैं तो काफी आपको चला के हैं पर बिल्कुल मजा रहा है है हैं इसी काफी सही है और चली अब देखते हैं कि एनेस टुहंड़ेड में आप लोगो कहा तक मतलब जो फील है वो अलग हो सकती है और चली दोस्तों आप यहां पर राइड कंपारिजन स्टार्ट करते हैं ओफ ट्वेड़ी थ्री अपचा जेनेस टुहंड्रेड फर्ज गियर पर डाल दिया है और यह सेकेंड गियर पर और यह थर्ड गियर पर सेकेंड गियर तक ना आपको वह व्यजबल डिफरेंस समझ में आता काफी आप कह सकते हैं कि वह टॉर्क के साथ आपको खीशती ह बाकि अगर आप इसको MT15 से compare कर रहे हैं, तो हाँ, क्योंकि 18.4 PS तकी power और यहाँ पर 24.5 PS तकी power, तो वो जो power difference है, बहुत जारा तो नहीं, लेकिन आप visibly आपको समझ में आरे हैं, लेकिन यह आपको तब समझ मेंगी, जब आप इसको मतलब तरीके से पर्खेंगे, नॉर्मल acceleration काफी सही है, और अगर मैं आप लोग को यहाँ पर rider position के बारे में बताओं, तो यहाँ पर क्या है ना, कि मैं आपको MT में बताया था, कि यह हाँ, MT में क्या था, normal आपको handlebar मिल रहे थी, यहाँ पर आपको gripon मिल रही है, तो मतलब overall जो feedback है, handle में से आपको और बहतर मिल रह आपको मिल रहा था, और rare में मैंने देख लिया, कोई है नहीं, वैसे चलिए, इसको भी mode के देख लेते हैं, यह, यह भी आप कह सकते हैं, कि बहुत जादा यहाँ पर आप लोग को difference समझ में नहीं आ रही है, mode में ठीक है, अब confidence आपको यहाँ भी मिल रही है, USD यहाँ पर यहाँ, MT में क्या है, आप लोग को रीडेल टार मिल रही है, लेकिन यहाँ पर आप लोग को 130 mm की नॉन रीडेल बले टार मिल रहे है, बाकि अगर आप फीड़ए कहेंगे, रिस्पॉंस कहेंगे, कॉंडरिंग के टाइम पर या फिर मतलाब यह शॉट टर्निंग लेते वक बाकि अगर आप राइडर पोजिशन देख रहे हैं, हलका जुक रहे हैं, रेयर फिटेट फुटपेग है, और यहाँ पर पिलेन को बैटने के लिए काफी जगे मिल जाती है, वेन कंपेर तो अगर आप देख रहे हैं, तो यहाँ पर आपको क्लच में वह जो रिस्पॉंस है, मतलब MT में थोड़ी सी सॉफ्ट मिल रहे थी, आसिस्ट की बज़े से यहाँ पर थोड़ी से आपको हाडर मिलेगी, बाकि मिड साइड पर है, एम्टी से कंपर करना तो थोड़ी सी हाड महसूस होगी, बाकि यहाँ पर आप लोग को जो सीपर क्लच है, वो देखने को न मैं आपको बताऊंगा कि दोनों में क्या डिफरेंस आपको मिलती है, एक्सिलरेशन के टाइम पर, पर मैंने डाल दिया है, तीन हॉंट के साथ, यह आप लोगों ने 0 to 60 देख लिया है, और इसने 100 भी जो है, वो अचीव कर लिया है, यह अब देखिए, मैं, I'll be very honest, ठीक है 0 to 60, 0 to 100, हाँ, यह visible आपको दिखेगी कि MT से थोड़ी, मतलब, कम समय लेकर इसने अचीव कर लिया है, वो तो visibly आपको दीख रही है, लेकिन एक चीज है ना, मतलब, जो pick up वगेरा है, ठीक है, यहाँ पर आपको, मतलब, लाजिव है कि यहाँ पर आपको वो थोड़ी अचीव कर लेती है, 0 to 60, 0 to 100, when compared to MT 15, अब यह होना भी चाहिए, क्योंकि वहाँ पर आपको थोड़ी सी पावर वगेरा है, कम मिल रही है, तो यहाँ पर ज्यादा है, चीज मतलब, लाजमी है, और वो हो भी रही है, और वही अगर मैं आप लोग को बताऊं, एक बार इसको कम महसूस हो रही है, क्योंकि वहाँ पर बहुत कम आप कह सकते हैं कि वाइबरेशन ने बहुत जादे कंट्रोल है, और अगर मैं आपको कहूं कि स्टेबिलिटी कैसी है, तो 120-25 तक भी अगर आप जा रहे हैं, तो भी आपको बहुत जादा, मतलब, स्टेबिलिटी में फील महसूस करा सकती है, बाकि हाँ, और और अपका सकते हैं कि अचलरेशन के टाइम पर आप लोग को जो, मतलब, विजिबल डिफरेंस है कि यहाँ पर वो जल्दी अचीव कर रही है, वो आपको समझ में आ रही है, और चलिए, अब इसकी जो ब्रेकिंग रिस्पॉंस है, यहा यहाँ पर क्या है, थोड़ी सी आप जल्दी वो पकड रही है, यह मुझे डिफरेंस लगे है, बाकि फीडबाक आपको बहुत सही मिल रही है, और हाँ, मतलब आप गराए, विजिबल डिफरेंस देख रहा है, तो थोड़ी सी बेटर आपको यहाँ मिल रही है, लेकिन एम है, अब मैं यह कह सकता हूँ भाइलो कि यहाँ पर आप लोगों को 230 की मिल रही है, और MT में 220 की मिल रही थी, लेकिन क्यूंकि दोनों में ही ABS लगी हुई है, तो यहाँ पर भी गाड़ी फिसली नहीं है, बाकि यह चीज़ चीज़ कहा जा सकता है, कि यहाँ पर भी आप लो यहाँ पर ABS ने अपना कमाल दिखाया है, बतला अब यह बिल्कुली लॉक नहीं हुई है, थोड़ी सी छोड़ी, फिर पकड़ी, फिर लॉक हुई, ताकि आप फिसलेना, तो यह चीज़ मुझे यहाँ पर समझ मही है, बाकि overall अगर देख रहे हैं भाई लोग, तो ब्रेकि यह बात है, कि यह जो USG suspension है, मुझे MT में जो stiffness है, वो जारा समझ में आ रहे थी, बाकि अगर आप देख रहे हैं, तो हाँ यह बी बात है, चली इसको भी थोड़ा सा उफ रोड लेके चलते हैं, यही मैं आपको फिल कराने की कोशिश कर रहा था, बार बार अगर आप मोड रहे हैं, तो भी आप लोग को यहाँ पर वैसे कोई फील नहीं हो रही है, आप आराम से मोड सकता है, तो आपको वो अगर आप शॉट टंस वगरा ले रहे हैं, तो भी आप लोग को बहुत ज़्यादा यहाँ पर कोई तकली फील नहीं हो रहे हैं, यह बात तो है ही, और MT स लेकर आप compare कर रहे हैं तो वहाँ पर stiffness आप लोगों को ज्यादा फील हो रही थी और जैसे आप गड़े वगरे पर लेके जा रहे थे तो भी आप लोगों को फीडबक ज्यादा मिल रहे थी यहाँ पर आप कर सकता है कि बहुत जादा आप लोगों को उतनी जादा फीडबक न है लेकिन MT का मुकाबली यहाँ पर आपको जो stiffness है थोड़ी सी कम बिल्कुल महसूस होगी लेकिन आज चाहिए आप कॉंडरिंग कर रहे हूं चाहिए आप हाई स्पीड पर हो है थोड़ी सी ऊची है तो ओवराल यहाँ पर जो handling वह आपको different जो है वो बिल्कुल समझ में आती है लेकिन दोनों की handling में हलका सा आप लोगों को difference देखने को मिलेगा क्योंकि अगर आप MT पर जाते है तो handle से आपकी जो distance से वह थोड़ी सी कम है यहाँ पर थोड़ी सी ज्य आप लोगो को करीबन टू लाक वन थाउजन तक में देखने को मिल जाएगी तो आप कह सकता है करीबन आप लोगो को 20-22,000 रुपय तक differences है यहाँ पर 20-22,000 जादा यहाँ पर 20-22,000 कम पे कर रहे हैं मैं conclusion को यह फिर्प कर सकता है वड़ीट को बहुत जादे clear रखूँगा अगर आप लोगो को KTM की बाइक पसंद थी क्योंकि जो engine है KTM से पावर चाहिए थी आपको liquid-cooled engine चाहिए थी आपको perimeter frame की जो performance है वो आपको अच्छी लगती है NS की जो look है वो आपको अच्छी लगती है आपको करीबन 30-32 km तक की mileage चाहिए थी और आपकी budget अराउंड 1,80-1,80-1,80 तक में थी तो मेरे ख्याल से यह वाली जो बाइक है आप आप लोगों को best सावित बिल्कुल करा सकती है क्योंकि performance इसकी बढ़िया है और engine की जो response है जो आवाज है उससे तो आपको प्यार हो जाएगा अगर आप इसको एपर चला के देखेंगे तो और अगर मैं आप लोगों को MT-15 के बार में बता हूँ तो यह किनको लेना performance अच्छी चाहिए तो VVA technology है liquid cool engine है आपको acceleration में अच्छी चाहिए तो यहाँ पर 18.4 PS की power है आपको मतलब traction control के साथ साथ यहाँ पर आप लोगों को Bluetooth देने बन मेटर कॉंसोल चाहिए था कि call SMS alert वगरह भी आप लोगों को चाहिए थी आपको अच्छा safety तो चाहिए यह साथ ह है वो भी चाहिए थी और आप लोग एक अच्छी looking वाली बाइक चाहिए साथ ही आप लोग आप डिल्टा वॉक्स जो फ्रेम है क्योंकि जानी जाती है अपनी performance के लिए अपनी आप कह सकते हैं कि handling के लिए अपनी stiffness के लिए अपनी आप कह सकते हैं confidence के लिए तो मेरे ख्याल दोनों ही बाइक बहुत बढ़िया है आप लोग को कौन सा बाइक जारा सही लगता है बिल्कुल आप मीचे comment पलिक कर mention कीजेगा मैंने अपने verdict बता दिया है आशा करतों वीडियो आप लोग को पसंदा योग आपको पता है पसंदा है तो क्या करना है भाइक को motivate करने के लि प्लीज मत बूलेगा मिलते हैं दोस्तों एक नए वीडियो में नए टॉपी के साथ तिल देन राइट सेफेंड जाहिंद